स्टार प्लस के शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में 15 साल के लीप के बाद अबीरा और Armaan की कहानी शुरू हो चुकी है। ये किरदार समृद्धि शुक्ला और Shehzada Dhami निभा रहे हैं, जिन्हें शुरुआती दिनों में काफी ज्यादा ट्रोलिंग झेलनी पड़ी। शो में पहले Harshad Chopda और Pranali Rathod लीड रोल अभिमन्यु अक्षरा के रूप में नजर आए थे, जिनके जाने से फैंस काफी निराश हो गए। ऐसे में हर कोई समृद्धि शुक्ला और Shehzada Dhami की तुलना हर्षद और प्रणाली से करने लगा। वहीं अब Shehzada Dhami ने शो को मिल रही ट्रोलिंग और Harshad Chopda संग हो रही तुलना पर अपनी राय खुलकर रखी है। जी हां, दरअसल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai से घर घर में अपनी जगह बना रहे Shehzada Dhami ने ई टाइम्स से खास बातचीत की है। ई टाइम्स को दिए इंटरव्यू में उन्होंने खुलकर शो और अपने किरदार के बारे में बात की। शहजादा के मुताबिक शो की पुरानी कास्ट ने शानदार काम किया है और हम उनकी विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। Shehzada Dhami ने कहा, मैं बस विरासत को आगे बढ़ा रहा हूँ और रही बात तुलना की, वो हमेशा होती रहेगी। ये कितना प्रेशर डालता है या फिर वो खुद को साबित कर पाएंगे या नहीं, इस बात पर चर्चा करना कोई मतलब नहीं है। इसके आगे शहजादा ने शो की हो रही कड़ी ट्रोलिंग पर भी बात रखी। उन्होंने कहा कि वो लोग काफी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं और उन्होंने बाकी सब कुछ भाग्य पर छोड़ दिया है। इसके आगे वो अपनी और समृद्धि शुक्ला की ट्रोलिंग पर कहते हैं कि वो समझते हैं कि लोग पुरानी कास्ट के एक्टर से जुड़े हुए हैं, लेकिन वो जल्द ही इससे बाहर आ जाएंगे और फिर हमें स्वीकार कर लेंगे। उन्होंने कहा कि उन्हें भद्दे कमेंट्स की परवाह नहीं है। आखिर में उन्होंने ये भी कहा कि जब आप टीवी करते हैं तो इसमें काफी मेहनत की जरूरत होती है और कई बार ऐसा भी होता है जब उन्हें एक भी छुट्टी नहीं मिलती। हालांकि इसमें अपनी अलग ही खुशी है। आपको बता दें कि कुछ टाइम पहले Harshad Chopda ने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने शो की ट्रोलिंग पर सख्त शब्द कहे थे। उन्होंने नई कास्ट का सपोर्ट किया था। हर्षद ने कहा था कि शो की टीआरपी कभी भी एक्टर्स के हाथ में नहीं होती। एक्टर्स अपनी तरफ से पूरी मेहनत करते हैं। सीरियल की नई कास्ट भी अच्छी है और पूरी मेहनत कर रही है। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों में धीरे धीरे ही सही लेकिन शो की टीआरपी में इजाफा देखने को मिल रहा है। शो की रेटिंग्स बीते दो हफ्तों से काफी अच्छी देखी जा रही है और शो एक बार फिर से टॉप टेन की लिस्ट में जगह बना पा रहा है। हालांकि अब देखना तो ये है कि आने वाले दिनों में ये ट्रोलिंग थमती है या फिर नहीं और शो का टीआरपी में कैसा हाल होता है।